Fidelity, जिसका रशियन नेम वर्नॉस्ट है, एक रशियन ड्रामा Movie है जो 2019 में रिलीज हुई थी। Movie की मेन कैरेक्टर का नाम लीना है। लीना एक स्त्री रोग विशेषज्ञ है जो अपने पति सर्गेई के साथ रहती है। सर्गेई एक थिएटर आर्टिस्ट है और दोनों का रिश्ता बेहद ही कोमल और करीबी है, लेकिन वो दोनों काफी टाइम से सेक्सुअली इनएक्टिवेट हैं। लीना को शक है कि सर्गेई का अपनी को एक्ट्रेस के साथ अफेयर चल रहा है। वो सर्गेई से इस बारे में कुछ नहीं कहती, लेकिन इस इमोशनल ट्रॉमा से निकलने के लिए वो सर्गेई से बेवफाई करना शुरू कर देती है। वो अलग अलग आदमियों के साथ सेक्स करती है, लेकिन धीरे धीरे लीना को सर्गेई को धोखा देना यानी कि दूसरे आदमियों के साथ सेक्स करने की लत लग जाती है। क्या होता है, चलिए जानते हैं। Movie की शुरुआत में लीना और उसका पति सर्गेई आपस में बात कर रहे होते हैं। सर्गेई अपने वर्क प्लेस पर हुए टेंशन की बात कर रहा होता है कि उसका डायरेक्टर उसे बहुत परेशान करता है। लीना उसे कहती है कि तुम इतना परेशान मत हो, सब टाइम के साथ ठीक हो जाएगा। सर्गेई कहता है, चल ठीक है, मैं अब सोने जाता हूं। वो लीना को फोरहेड पे किस करता है। लीना उसे किस करना चाहती है, लेकिन उससे पहले सर्गेई वहां से चला जाता है। लीना अपसेट हो जाती है। तभी सर्गेई के फोन पर मैसेजेस आते हैं जो लीना चेक करती है और उसे पता चलता है कि वो मैसेजेस काचा ने किए हैं। काचा सर्गेई की को एक्ट्रेस है जो उसके साथ थिएटर में काम करती है। तभी वहां पे सर्गेई वापस आता है और अपना फोन लेके चला जाता है। सुबह लीना सर्गेई के साथ रोमांस करने की कोशिश करती है, जबकि सर्गेई सोया हुआ होता है। सर्गेई उठता है और कपड़े पहनने लगता है। वो लीना से पूछता है कि उसमें कौन से कलर की जैकेट अच्छी लगेगी। वो लीना की पसंद की हुई जैकेट को पहन लेता है। लीना अपने काम पर जाती है और वो वहां पे अपनी कलीग इवान के साथ बैठकर पेशेंट के बारे में बात कर रही होती है। इवान लीना से कहता है कि एक पेशेंट जिसका नाम निकी फोरवा है, वो अपना पहला बच्चा तुम्ही से डिलीवर करवाना चाहती है, क्योंकि उसने इंटरनेट में उसके बारे में काफी सर्च किया है और वो उसे एक बेहतर लेडी डॉक्टर लगती है। लीना पूछती है कि क्या मैं तुमसे भी ज्यादा बेटर हूं? इवान कहता है हाँ, क्योंकि तुम एक औरत हो। लीना कहती है ठीक है, ये मैं डिलीवरी करवा दूंगी, लेकिन इसके बाद मैं कुछ दिनों का ऑफ चाहती हूँ। लीना को देख के लगता है कि वो काफी अपसेट है। इवान उससे पूछता है कि क्या कोई बात हुई है? लीना कुछ भी नहीं कहती। फिर हम लीना को एक पेशेंट जिसका नाम निकी फोरवा होता है उससे बात करते हुए देखते हैं। वो पेशेंट दरअसल अपना पहला बेबी एक्सपेक्ट कर रही है और लीना से पूछ रही है कि अगर उसके हस्बैंड को स्किन एलर्जीज हैं तो क्या उसके होने वाले बच्चे को भी वो एलर्जीज हो सकती हैं।
लीना कहती है हाँ, ये एक हेरिडिटी होती है और इससे तुम्हारा बच्चा अछूता नहीं रहेगा। लीना एक पार्टी में होती है और अपने पति को फोन करती है। उसका पति थिएटर से काम करके लौटा होता है और काफी थका हुआ फील करता है। वो कहता है कि मैं सोने जा रहा हूं। लीना को लगता है कि वो अपनी को आर्टिस्ट काजा के साथ है। वो फिर वापस पार्टी में आती है और एक लड़के के साथ बीच में जाती है। बीच में वो लड़का उसे अपनी बोरिंग कहानियां सुना रहा होता है। फिर वो उसे किस करने लगता है। लीना कहती है रुको, मैं ये सब यहाँ नहीं करना चाहती। वो दोनों होटल जाते हैं और लड़के के पास रूम लेने के लिए $200 कम पड़ जाते हैं। वो लीना से $200 लेता है। फिर वो दोनों रूम में जाते हैं और दोनों के बीच में सेक्स होता है। लेकिन लीना उस लड़के से बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं थी। वो घर आती है और सर्जेई के साथ ओरल सेक्स करना शुरू करती है। सर्जेई सोया हुआ होता है। वो उठ जाता है और पूछता है कि वो क्या कर रही है। लीना कहती है मैं भूल गई हूँ ये सब करना। सर्जेई कहता है क्या फालतू बातें कर रही हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। सर्जेई और काजा थिएटर में परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं। लीना भी वहीं आती है और उनकी परफॉर्मेंस देख के अपसेट हो जाती है क्योंकि उसे उन दोनों की केमिस्ट्री में कुछ लोचा लगता है। वो काचा को देख के काफी जेलस फील करती है। काचा पार्टी में डांस कर रही होती है। सर्जी लीना के पास आता है और कहता है कि क्या वो घर जाना चाहती है। लीना कहती है आज तुम्हारा प्रीमियर है, तुम्हारे फ्रेंड्स यहाँ हैं, जाओ एंजॉय करो, ड्रिंक करो। सर्जी कहता है नहीं, उसका मूड नहीं है। तभी वहाँ काचा आती है और कहती है मैं घर जाना चाहती हूँ। लीना कहती है हम तुम्हें ड्रॉप कर देते हैं। वो काचा को घर ड्रॉप करते हैं। नेक्स्ट डे लीना सर्जेई और काजा को फॉलो करती है और उसकी कार दूसरे की कार से टकरा जाती है। वो कार को रिपेयरिंग कराने के लिए गैराज ले जाती है, जहां उसे एक आदमी मिलता है और वो उससे पूछता है कि क्या वो उसके साथ चलना चाहेगी। लीना कहती है हाँ श्योर। वो दोनों साथ में जाते हैं। वो कार में इंटीमेट होने लगते हैं। लीना कार से उतरती है और वो दोनों बीच पर जाकर सेक्स करने लगते हैं। तभी वहां पुलिस आ जाती है और वो आदमी वहां से भाग जाता है। पुलिस लीना से पूछताछ करती है और बीच पर सेक्सुअल एक्ट करने के जुर्म में कहती है कि उसे समन दिया जाएगा। सर्जेई लीना का वीडियो बनाता है और कहता है देखो तुम कितनी ब्यूटीफुल हो। लीना कहती है मैं किससे ज्यादा ब्यूटीफुल हूँ। सर्जेई कहता है कि तुम स्ट्रेंज बिहेवियर क्यों कर रही हो। लीना कहती है अब तुम ही मुझे बताओ कि मैं स्ट्रेंज हूँ या ब्यूटीफुल। सर्गेई लीना से पूछता है कि वो मंडे से ऑफ ले रहा है और तुम भी कम से कम 2 हफ्ते का ऑफ ले लेना। लीना कहती है और वो इन छुट्टियों में करेंगे क्या? सर्गेई कहता है मुझे नहीं पता, हो सकता है हम ड्राइविंग करें, पार्टी करें या पेरेंट्स से मिलने जाएं। लीना कहती है कि हम अकेले क्यों छुट्टियां नहीं बिताते, जरूरी है कि हम पार्टी करें या पेरेंट्स के पास जाएं? तुम जब देखो तुम किसी थर्ड पार्टी के साथ छुट्टियां बिताने की बात करते हो। लीना जाने लगती है। सर्गेई कहता है चलो एटलीस्ट हम बीच जाकर वेकेशन की शुरुआत कर सकते हैं।
लीना हॉस्पिटल आकर पेशेंट का चेकअप कर रही होती है, तभी वहां निकिफोरवा आ जाती है और अपने पति से लीना को मिलवाती है और उसका पति वही आदमी होता है जिसके साथ वो सेक्स करते हुए पकड़ी गई थी। उसे देखकर वो गिल्टी फील करती है और अंदर चली जाती है। लीना अपने कैबिन में आ जाती है और उस पेशेंट का पति भी उसके पीछे पीछे उस कैबिन में आ जाता है और कहता है, मैं तुम्हारे बारे में खुद को सोचने से रोक नहीं पा रहा हूँ, तुम मेरे दिलो दिमाग में छा गई हो, और उसके साथ जबरदस्ती इंटीमेट होने की कोशिश करने लगता है। लीना उसे धक्का देकर कैबिन से निकाल देती है और रोने लगती है। वो अपने कलीग इवान के साथ होती है और सर्गेई की जासूसी करती है। इवान कहता है कि क्या तुमने अपने पति से इस बारे में बात करने की कोशिश की? लीना कहती है, अगर मैंने उससे उसके अफेयर के बारे में पूछा और उसने कहा हाँ मेरा अफेयर चल रहा है, तो मैं क्या करूँगी? मुझे उसे हमेशा के लिए छोड़ना पड़ेगा। इवान पूछता है कि क्या तुम्हारा पति ओवर स्मार्ट है? लीना कहती है काफ़ी हद तक। इवान कहता है तब डरने की जरूरत नहीं है, वो कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा कि उसका अफेयर चल रहा है। लीना कहती है तब पूछने का क्या फ़ायदा। इवान कहता है फिर तुम्हें इस रिलेशनशिप को ख़त्म कर देना चाहिए। लीना इवान से पूछती है कि क्या कभी उसे किसी ने चीट किया है? इवान कहता है हाँ। फिर इवान अपनी स्टोरी बताता है। वो बोलता है कि वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ऐसे ही बैठकर बात कर रहा था जैसे अभी वो लीना के साथ कर रहा है। और फिर उसकी एक्स ने उससे क्वेश्चन किया कि वो क्या करेगा अगर उसे पता चला कि वो उसे चीट कर रही है। इवान ने कहा कि वो उसे मार देगा। उसकी एक्स कहती है तो मुझे मार दो। पहले तो मुझे इन सब बातों पर विश्वास नहीं हुआ, लेकिन फिर उसने अपना बैकपैक किया और वहां से चला गया, लेकिन तब मैं सिर्फ 20 साल का था। लीना कहती है कि तुम्हें तुम्हारी स्पेशल गर्लफ्रेंड ने चीट किया और उसके बाद सब लड़कियां तुम्हारे लिए नॉर्मल हैं। इवान कहता है मैंने एक नॉर्मल इंसान की तरह धोखा खाया, कोई भी अपनी सेक्स लाइफ से संतुष्ट नहीं है। लीना कहती है इसका मतलब ये है कि मैं सर्गेई के लिए एक नॉर्मल औरत हूँ, स्पेशल नहीं। इवान कहता है तुम्हारी बातों से तो ये लगता है कि सर्गेई तुम्हारे लिए स्पेशल नहीं है। लीना कहती है शायद। लीना इवान से कहती है कि अब उसे घर जाना चाहिए। इवान लीना को किस करता है क्योंकि वो लीना से कहीं ना कहीं प्यार करता था। लीना और सर्गेई वैकेशंस के लिए जा रहे होते हैं और लीना के फ़ोन पर एक मैसेज आता है जो निकिफोरवा के पति ने किया होता है और उसमें एक गंदी सी पिक होती है और ये भी लिखा होता है कि वो उसके साथ सेक्स करना चाहता है। वो दोनों बीच पर होते हैं जहाँ लीना सर्गेई से पूछती है कि उनकी सेक्स लाइफ को क्या हुआ, वो सेक्स क्यों नहीं करते। सर्गेई को कुछ समझ नहीं आता, वो लीना से पूछता है वो कहना क्या चाहती है। लीना कहती है कि वो अभी इस टाइम पे सेक्स क्यों नहीं कर रहे। सर्गेई कहता है क्योंकि उसे लीना से वैसी वाइब्रेशंस नहीं आती, वो उसके सामने अजीब से पेश आती है। लीना कहती है हाँ और तुमसे बहुत अच्छी वाइब्रेशंस आती हैं।
और सेक्स करने में इंटरेस्ट लेते हो, क्या तुम सेक्स से बोर हो गए हो? सर्गेई कहता है कि एक खराब सेक्स करने से अच्छा है कि सेक्स किया ही ना जाए। लीना पूछती है तो क्या मेरे साथ सेक्स हमेशा से खराब था या ये तुम्हें अभी अभी फील हुआ है? सर्गेई कहता है उसके कहने का ये मतलब नहीं है, लेकिन सेक्स को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए। लीना पूछती है कि क्या तुम्हारा किसी से अफेयर चल रहा है? सर्गेई पूछता है मतलब किससे चल रहा है मेरा अफेयर? लीना कहती है तुम्हारी वर्क प्लेस में तुम्हारी कलीग के साथ। सर्गेई कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है। लीना कहती है वो हमेशा तुम्हारे आसपास रहती है और तुम्हारे फ़ोन में उसके काफ़ी मैसेजेस हैं। सर्गेई कहता है कि इन मैसेजेस में कुछ नहीं है, वो बस अपने डायरेक्टर के ऊपर जोक करते रहते हैं। अगर तुमने वो मैसेज पढ़े हैं तो तुम्हें पता होगा। लीना कहती है मैंने वो नहीं पढ़े, बस ये देखा कि तुम्हारे फ़ोन में उसके काफ़ी मैसेजेस हैं। सर्गेई कहता है अगर मुझे कुछ छुपाना ही होता तो मैं अपने फ़ोन में पासवर्ड लगा कर रखता या फिर वो मैसेजेस डिलीट कर देता। लीना रोने लगती है। सर्गेई कहता है बच्चों की तरह बिहेव करना बंद करो। लीना सर्गेई से कहती है I am sorry. Sergei पूछता है तुम सॉरी क्यों बोल रही हो? दरअसल लीना अपनी शक की वजह से सर्गेई के साथ धोखा कर बैठी थी और बहुत से आदमियों के साथ इंटीमेट हो चुकी थी और इस बात से वो काफ़ी शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। लीना और सर्गेई किचन में होते हैं और सर्गेई लीना से कहता है तुम्हारे लिए कोर्ट से कुछ आया है, शायद ट्रैफिक पुलिस ने उस दिन जो एक्सीडेंट हुआ उसके सिलसिले में कुछ भेजा है। लीना कहती है हाँ वही सब है। सर्गेई कहता है तुम ध्यान से ड्राइव किया करो, कहीं जलन के मारे तुम किसी को मार ना दो। सर्गेई अपने काम पर चला जाता है। लीना अपना फ़ोन चेक करती है जिसमें उसके पेशेंट के पति के मैसेजेस आए होते हैं कि प्लीज़ मैं तुम्हारे साथ इंटीमेट होना चाहता हूँ। लीना उसको ब्लॉक कर देती है। सर्गेई वापस आता है और लीना से कहता है I love you, समझी तुम? तो लीना कहती है हाँ। फिर वो उसे किस करता है। सुबह लीना उठती है और सर्गेई उससे कहता है कि उसके लिए ब्रेकफास्ट बना दे। लीना मार्केट से सामान लेने जाती है और एक आदमी को फ़ोन पर बात करते हुए देखती है और हम उससे उसी जगह जाते हुए देखते हैं जहाँ वो आदमी खड़ा था, यानी कि वो उसके साथ इंटीमेट होने वाली है। लीना घर आती है, उसने काफ़ी पी रखी होती है। वहाँ सर्गेई होता है। लीना बताती है कि आज का दिन एडवेंचरस था, पहले वो घर की कीज भूल गई। सर्गेई कहता है तो वो अपना फ़ोन भी भूल गई क्या? लीना कहती है हाँ वो मैं हॉस्पिटल में भूल गई। सर्गेई लीना से पूछता है कि क्या तुम ऐसे कपड़े पहनकर काम पर जाती हो? लीना कहती है तो क्या वो घर आकर पहले कपड़े चेंज करती? सर्गेई पूछता है कि तुम कीज लेने मेरे पास क्यों नहीं आई? लीना कहती है कि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था इसलिए वो ड्रिंक करने चली गई। क्या तुम परेशान हो गए थे? I am sorry. Leena नहा रही होती है और सर्गेई वहाँ उसकी एक पेंटी लेकर आता है। सर्गेई पूछता है ये तुमने कब खरीदी?
और तुम इसे कब पहनने वाली थी? लीना कहती है कि वो इसे पहनने के लिए सही पल का इंतजार कर रही थी, मैंने उसे खरीद कर रख लिया था। सर्गेई कहता है कि तुमने इसे रखा नहीं था, बड़ी चालाकी से कहीं छुपा दिया था। लीना कहती है इतनी चालाकी से भी नहीं छुपा पाई, तुमने इसे ढूंढ लिया। सर्गेई लीना को उसे पहनने के लिए बोलता है और फिर वो दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। लीना हॉस्पिटल जाती है और रिसेप्शनिस्ट लीना को बताती है कि निक्की फोरवा ने उससे डिलीवरी कराने से मना कर दिया। निक्की फोरवा काफ़ी गुस्से में होती है और लीना से पूछती है कि क्या तुम मैरिड हो? लीना कहती है हाँ। निक्की कहती है लेकिन अब मैं मैरिड नहीं रही। लीना पूछती है क्यों? निक्की कहती है क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरा हस्बैंड तुम्हारे पीछे भागता रहे। वो लीना को गाली देती है। लीना कहती है कि उसे नहीं पता था कि वो उसका पति है, मैंने उससे दूसरी बार तुम्हारे साथ हॉस्पिटल में देखा था। निक्की कहती है कि क्या तुमने उसके साथ सेक्स करने से पहले उसका नाम पूछा था? लीना कहती है नहीं। निक्की कहती है और तुम ऐसे ही कैजुअली किसी के साथ भी सेक्स करने लगती हो। निक्की कहती है और वो तुम्हें फ़ोन पर गंदे गंदे मैसेजेस करता है सिर्फ तुम्हें फक करने के लिए, तुमने ऐसा क्या स्पेशल किया है, मुझे जानना है। लीना जाने लगती है। निक्की कहती है कि वो तुम्हारे बारे में इंटरनेट पर लिखेगी ताकि कोई पेशेंट तुम्हारे पास ना आए। तुम्हें क्या लगता है तुम किसी भी आदमी के पास जाकर अपने लेग्स खोलोगी? लीना कहती है तुम उससे प्यार भी नहीं करती थी। निक्की उसे थप्पड़ मार देती है और कहती है लेकिन तुम तो अपने हस्बैंड से प्यार करती हो। लीना घबरा जाती है कि कहीं ये सब सरगी को ना पता चल जाए। वो घर जाती है जहाँ सरगी डांस कर रहा होता है और उसने काफ़ी पी रखी होती है। वो लीना को कहता है अपनी थाइज ओपन करो। लीना कहती है are you drunk? Sergei कहता है I am drunk, लेकिन तुमने जो अपने पेशेंट के पति के साथ किया वो क्या अच्छा था? लीना कहती है वो सब एक गलती थी क्योंकि उसे सरगेई पर शक था और इसलिए उसने बदला लेने के लिए सब किया। सरगेई पूछता है कि क्या उस आदमी के साथ मजा आया? लीना कहती है इस क्वेश्चन का क्या मतलब है? सरगेई कहता है आज मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या तुमने खुद को उसके सामने सरेंडर कर दिया और क्या तुमने उसका स्पर्म अपने अंदर लिया? लीना कहती है नहीं, हम लोगों ने कॉन्डोम यूज़ किया था। वो एक एक डिटेल पूछता है और लीना को कहता है कि तुम यहाँ से दफा हो जाओ। लीना रात भर हॉस्पिटल में सोती है। सुबह वो इवान से मिलती है और रिज़ाइन करना चाहती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से इवान और उसके हॉस्पिटल की रेपुटेशन खराब हो। इवान कहता है कि वो नहीं चाहता कि वो रिज़ाइन करे। तभी वहाँ सरगेई आता है और लीना से कहता है कि मुझे बात करनी है। वो बीच में जाते हैं और सरगेई उससे कहता है I love you और दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं। सरगेई कहता है चलो मॉस्को या फिर पिट्सबर्ग शिफ्ट हो जाते हैं ताकि उन्हें कोई पहचान ना सके। लीना कहती है कि उन्हें यहाँ से जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो उसकी फैमिली का नाम यूज़ करके एक नया क्लिनिक खोल लेगी। सरगेई कहता है ये भी कर सकते हैं। फिर सरगेई कहता है कि क्या तुम उस आदमी के साथ फिर से सेक्स करना चाहती हो? लीना कहती है कि हम इस बारे में बात कर चुके हैं। सरगेई कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, ये तुम्हारे नेचर में है, मैं तुम्हें शर्मिंदा नहीं करना चाहता। फिर लीना को हम एक बस में देखते हैं और Movie खत्म हो जाती है। दरअसल लीना को उसके पति ने खुली छूट दे दी थी कि वो जिसके साथ चाहे उसके साथ सेक्स कर सकती है, वो उसका नेचर था। लेकिन उसका पति उससे बहुत प्यार करता था, इसलिए उसके साथ रहने को तैयार हो गया।
अब वो ओपनली सेक्स एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाती है और डबल लाइफ जीने लगती है, जिससे उसके पति को कोई ऐतराज़ नहीं होता। इसी के साथ आज की Movie का एक्सप्लेनेशन यही समाप्त होता है। अनामिका चाहती है आपसे इजाजत। Tata, bye bye.